और बाबा बागेश्वर धाम की हिंदू एकता यात्रा का आज चौथा दिन है। यात्रा नौगांव से आगे के लिए निकली है। वहीं इस दौरान पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को देखने भक्तों का तांता लगा, लग गया। आपको बता दें कि चौथे दिन पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री बाईस किलोमीटर की पदयात्रा करेंगे। हिंदू सनातन एकता को लेकर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री के द्वारा बागेश्वर धाम से ओरछा तक का ये पदयात्रा की जा रही है। पदयात्रा के चौथे दिन पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री से खास बातचीत की anaadi tv के संवाददाता शिवम साहू ने।
नमस्कार साथियों, अनादि टीम इस फिर है महाराज जी के साथ में। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेंद्र शास्त्री जी महाराज की आज चौथे दिन की पदयात्रा चालू हो गई है। आपको बता दें कि पहले दिन पंद्रह किलोमीटर महाराज जी चले थे, दूसरे दिन सत्रह किलोमीटर और तीसरे दिन इक्कीस किलोमीटर और आज महाराज जी बाईस किलोमीटर चले गए। कुल मिलाकर आज जब महाराज जी का जो गत्था में देवरी रेस्ट हाउस, वहां पचहत्तर किलोमीटर तक महाराज जी की यात्रा हो जाएगी। लाखों श्रद्धालु महाराज जी के साथ में लगातार चल रहे हैं। महाराज जी से हम डायरेक्ट बात करते हैं, क्या कहते हैं महाराज? महाराज जी, आज आपका चौथा दिवस है, लगातार आपकी पदयात्रा जारी है, कहीं थकावट नहीं है, लाखों श्रद्धालु हैं, क्या कहते हैं महाराज जी इसके लिए?
जी जी, ये <clears throat> Hanuman ji की कृपा है, सन्यासी बाबा की कृपा है। ये पदयात्रा के साथ साथ आस्था की धार्मिक यात्रा, यहाँ सब आस्थावान लोग, वीर बजरंगबली की सेना आई है, बजरंगबली के सेवक आए हुए हैं। ये आस्था की भी पदयात्रा है, इसलिए किसी को थका।
महाराज जी महाराज जी लगातार श्रद्धालु लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, कहीं कोई थकावट नहीं है। अभी तक तिरपन किलोमीटर कल का पूरा हो गया था, आज बाईस किलोमीटर चल के पचहत्तर किलोमीटर का पूरा सफर हो जाएगा। चार दिन की यात्रा है, पूरे देश की सबसे बड़ी धार्मिक यात्रा और पद यात्रा जो हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए आपकी चल रही है, इस पे क्या कहते हैं आप?
देखिए, हमने कल भी कहा, आज फिर कहते हैं, अभी नहीं तो कभी नहीं। अगर हम अभी नहीं ये कर पाएंगे, कभी कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत स्थिति दयनीय है इस देश में हिंदुत्व की। आजा कक्का, कैसो है? ठीक हो? कहाँ के आओ? दौरिया के।
कुछ देर बाद महाराज जी, आज के बाद आप यूपी में प्रवेश कर जाएंगे। आप यूपी में आपका यूपी में प्रवेश हो जाएगा।
हाँ
वहां पर यूपी के प्रशासन ने तमाम व्यवस्थाएं कर रखी है।
हाँ,
क्या यूपी में कोई खतरा है क्या इस पदयात्रा का?
होगा तो कानून है, हिंदू है, अब हम तो नहीं कह सकते खतरा है कि नहीं है।
क्योंकि क्योंकि उत्तर प्रदेश की अभी आपकी जो देवरी रेस्ट हाउस होगा, वहां पर हजारों पुलिसकर्मी यूपी के तैनात कर दिए गए हैं।
जी
कहीं एमपी में अब लगातार आपकी चार दिन की बिना बिना किसी विघ्न बाधा की यात्रा चल रही है, लाखों श्रद्धालु भी जुड़ रहे हैं, तो यूपी में ऐसा क्या है दादा महाराज जी?
देखिए, यूपी वाले बहुत प्यारे हैं, उनकी निष्ठा भी बहुत प्यारी है और अगर कोई भी झंझट या खतरा आएगा तो निश्चित रूप से वो कानून व्यवस्था उसको अलग करेगी। और हजारों लाखों हिंदू सड़कों पर हैं, किसी की दम नहीं है किसी प्रकार का उपद्रव करें, और करेंगे तो देखा जाएगा।
महाराज जी, आपका नौगांव में प्रवेश हुआ था, नौगांव आपका बहुत लोकप्रिय है। दो हज़ार अठारह में सबसे बड़ी भागवत नौगांव में हुई थी, लाखों श्रद्धालु नौगांव में कल आपके समर्थन में रहे हैं, उनके लिए क्या कहना चाहते हैं नौगांव के लिए?
बहुत नौगांव हमारा नौगांव हमारा सबसे प्रिय नगर है।
जी महाराज।
वहाँ के लाखों लोग, वहाँ का मंडल भी है। कल नौगांव मंडल ने एक और अभूतपूर्व कार्य किया, एक गरीब बेटी का विवाह भी करवाया। नौगांव से हमारी बड़ी निष्ठा है, नौगांव से हमारा बड़ा प्रेम है और निश्चित रूप से नौगांव में सनातन के प्रति निष्ठा और समर्पण बहुत है। कल हमें पता लगा कि लोग अपनी दिन भर से दुकानें बंद किए रहे पदयात्रा के लिए। निश्चित रूप से इससे सिद्ध होता है कि ये देश नया इतिहास लिख रहा, सनातन के हिंदू नया इतिहास लिख रहे हैं। सनातन के हिंदू जाग करके हर हाल में हिंदुओं में एकता चाह रहे हैं। सनातन के हिंदू इस देश में को बांग्लादेश नहीं बनाना चाहते।
महाराज जी, कल संजय दत्त भी उत्तर प्रदेश में होंगे मऊरानीपुर में, उनके लिए क्या कहना चाहते हैं?
वो भगवान भगवान भोले बाबा महादेव के बहुत अच्छे भगत हैं। आ जाओ, हमारे प्रिय भाई भी हैं, जय बाबा, हमारे प्रिय भाई भी हैं और कल वो आएंगे और बहुत अच्छा संदेशा जाएगा। हर क्षेत्र के लोग इसमें इस पदयात्रा में आए।
तो आप देख रहे थे महाराज जी हैं, आज महाराज जी की बाईस किलोमीटर की यात्रा रही, कुल मिलाकर पचहत्तर किलोमीटर महाराज जी आज चलेंगे। आज महाराज जी की पदयात्रा का चौथा दिवस है। anaadi tv के लिए कैमरामैन विकास शुक्ला के साथ शिवम साहू।